हर बच्चा अलग होता है, उसमें अपनी एक अलग क्वालिटी होती है और आज की डेट में चाहे कोई सा भी क्षेत्र हो, बच्चे में अगर टैलेंट है तो वो अपना करियर बहुत अच्छा बना सकते हैं और वो अपना और अपने परिवार का नाम रोशन कर सकते हैं। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं कि उनको खेल कूद बहुत पसंद है, चाहे कोई सा भी स्पोर्ट्स हो उसमें उनकी जान बसती है और वो उसी क्षेत्र में अपना नाम कमाना चाहते हैं। और ऐसे बच्चे जब एक नॉर्मल Schools में पढ़ते हैं तो उनके ऊपर दोहरा प्रेशर पड़ता है, क्योंकि जो नॉर्मल Schools होते हैं उसका फोकस एकेडमिक्स पे ज़्यादा होता है। एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी के तौर पर स्पोर्ट्स तो खिलाया जाता है, लेकिन एकेडमिक्स पर ज़्यादा प्रेशर दिया जाता है। उसी के अनुसार उनके एग्जाम्स, शेड्यूल्स, टाइम टेबल होते हैं। और जो बच्चे स्पोर्ट्स में इंटरेस्ट रखते हैं तो उनको स्कूल के बाद स्पोर्ट्स की ट्रेनिंग अलग से लेनी होती है। और कई बार ऐसा होता है कि किसी टूर्नामेंट के लिए या फिर स्पोर्ट्स की प्रैक्टिस के लिए उनको स्कूल के रेगुलर क्लासेस मिस करने पड़ते हैं। कई बार टूर्नामेंट के वजह से उनके जो नॉर्मल स्कूल के एग्ज़ाम्स है उसे भी मिस करने पड़ते हैं। कई बार ऐसे स्टूडेंट्स को स्कूल से छुट्टियां मिल भी जाती है, कई बार नहीं मिलती है। तो इस तरह से एक बैलेंस बनाना स्टूडेंट्स के लिए मुश्किल हो जाता है अपने रेगुलर स्कूल और अपने स्पोर्ट्स ट्रेनिंग के बीच में। मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगी एक ऐसे स्कूल के बारे में जहां पर बच्चों की बेसिक एजुकेशन तो पूरी होगी, लेकिन उनका जो सपना है स्पोर्ट्स में करियर बनाने का वो भी पूरा होगा, क्योंकि इस स्कूल का जो करिकुलम बेस्ड होगा वो स्पोर्ट्स ओरिएंटेड होगा। बिना किसी चार्ज के बच्चों को इस रेसिडेंशियल स्कूल में स्पोर्ट्स की बेहतरीन ट्रेनिंग दी जाएगी और साथ ही उनके बेसिक एजुकेशन भी पूरी होगी। मैं बात कर रही हूँ Delhi Sports School की, जो स्टार्ट हुआ है 2022 से। इस वीडियो में मैं सारी डिटेल्स डिस्कस करूंगी, इसमें कौन अप्लाई कर सकते हैं, इसमें करियर का क्या ऑप्शन होगा, कौन-कौन से स्पोर्ट्स की ट्रेनिंग दी जाएगी, एज क्या होगी, फीस क्या होगी, एफिलिएशन कहाँ से मिलेगा, बेनिफिट्स क्या है, सिलेक्शन प्रोसेस, रजिस्ट्रेशन प्रोसेस, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड हैं, ये सारी चीज़ें मैं इस वीडियो में डिटेल में आपसे डिस्कस करूंगी। तो बने रहिए इस वीडियो में और वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। Delhi Sports School एक रेसिडेंशियल स्कूल है। यहाँ पर अगर बच्चे पढ़ते हैं तो उनको इसी स्कूल के हॉस्टल में रहना होगा। उनका सिलेबस और करिकुलम इस तरह से डिज़ाइन किया गया है कि इसमें पढ़ने वाले बच्चे जो भी स्पोर्ट्स सेलेक्ट करते हैं उसमें वो इस तरह से तैयार हो जाएं कि आगे जाके वो नेशनल और इंटरनेशनल लेवल के स्पोर्ट्स इवेंट में अपना हाईएस्ट परफॉर्मेंस दे पाएं। और ये स्कूल मैनेज होता है दिल्ली स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी से। इस स्कूल में बच्चों को वर्ल्ड क्लास स्पोर्ट्स के इंफ्रास्ट्रक्चर और ट्रेनिंग फैसिलिटी दी जाएगी 10 अलग-अलग ओलंपिक स्पोर्ट्स में। और स्पोर्ट्स के एक्सेलेंस के साथ-साथ बच्चों की जो बेसिक पढ़ाई है वो भी पूरी कराई जाएगी। Delhi Sports School एफिलिएटेड है Delhi board of secondary education से, जिसकी मान्यता CBSE के जैसे ही है। इस स्कूल से ट्वेल्थ पास करने के बाद बच्चों का एडमिशन दिल्ली स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी में बहुत आसानी से हो जाएगा।
और दिल्ली स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी में अगर बच्चे पढ़ते हैं तो उनको ये मौका मिलेगा कि जो भी मेजर इंटरनेशनल स्पोर्टिंग प्लेटफॉर्म है, जैसे ओलंपिक्स है, इसमें वो पहुंच पाएँ। चलिए जानते हैं कौन-कौन से 10 ओलंपिक स्पोर्ट्स हैं जिसमें बच्चों को इस स्कूल में ट्रेनिंग दी जाती है। Archery, athletics, badminton, boxing, lawn tennis, shooting, swimming, table tennis, weight lifting, wrestling. इन 10 में से किसी भी एक में अगर आपका बच्चा करियर बनाना चाहता है तो इस स्कूल में आप एडमिशन के लिए ट्राई कर सकते हैं। ये स्कूल को एजुकेशनल स्कूल है, यानी कि यहाँ पे लड़के और लड़कियाँ दोनों पढ़ेंगे और दोनों के लिए अलग-अलग रेसिडेंशियल फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की गई है, दोनों के लिए अलग-अलग हॉस्टल्स होंगे। स्कूल का जो मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन होगा, माध्यम होगा शिक्षा का, वो इंग्लिश और हिंदी दोनों होगा। जिस क्लास में बच्चे एडमिशन ले सकते हैं वो है सिक्स्थ, सेवेंथ, एट्थ और नाइन्थ। सिक्स सेवेंथ में दो कैटेगरी के तहत एडमिशन लिया जाएगा। पहली कैटेगरी वैसे स्टूडेंट्स की होगी जिन्होंने प्रोफेशनल लेवल पर कोई सर्टिफिकेट हासिल किया है, कहीं पर वो जीत कर आए हैं, जैसे स्कूल लेवल पर, इंटर स्कूल लेवल पर, सिटी लेवल पर, स्टेट लेवल पर या डिस्ट्रिक्ट लेवल पर उन्होंने कोई परफॉर्मेंस दिया हो, वहाँ पे पार्टिसिपेट किया हो, वहाँ पर जीत कर आए हो, तो उनके पास कोई सर्टिफिकेट है। दूसरे कैटेगरी के तहत उन बच्चों का एडमिशन लिया जाएगा जिन्होंने प्रोफेशनल लेवल पर किसी खेल में पार्टिसिपेट तो नहीं किया है, लेकिन उनमें वो टैलेंट है और वो पोटेंशियल है कि वो खेल में अच्छा कर सकते हैं, तो वो दिए गए स्पोर्ट्स एक्टिविटी में से चुन सकते हैं। और वे स्पोर्ट्स है archery, shooting, athletics, wrestling, boxing and weight lifting. इनमें से कोई भी स्पोर्ट्स वो चुन सकते हैं और इसके तहत अप्लाई कर सकते हैं। नाइन्थ में जो बच्चों का सिलेक्शन किया जाएगा और उनकी जो पढ़ाई होगी वो कस्टमाइज्ड होगी। जो भी स्पोर्ट्स उन्होंने चुना होगा उसी पर खास फोकस रख के उनका करिकुलम डिजाइन किया गया होगा। Wrestling, boxing, badminton, table tennis, lawn tennis, weight lifting and swimming, इनमें से किसी एक को उनको चुनना होगा और इस उसी स्पोर्ट्स पर बच्चों को पूरी तरह से ग्रूम किया जाएगा, उनकी ट्रेनिंग दी जाएगी। करते हैं एलिजिबिलिटी की। एडमिशन के लिए क्या योग्यता होनी चाहिए? अगर क्लास सिक्स टू सेवन में एडमिशन लेना है तो एज होनी चाहिए 11 से 13 साल क्लास सिक्स के लिए और 12 से 14 साल क्लास सेवन के लिए। जिस भी क्लास के लिए आप आवेदन कर रहे हैं उसकी पिछली क्लास आप पास किए होने चाहिए। फॉर्म भरते वक्त और एडमिशन काउंसलिंग के वक्त अगर आपने किसी लेवल पर स्पोर्ट्स में पार्टिसिपेट किया है, आपका कोई अचीवमेंट है, तो उससे रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स आपके पास होने चाहिए। क्लास एट और नाइन्थ में एडमिशन आपको लेना है तो एज होनी चाहिए क्लास एट के लिए तेरह से पंद्रह वर्ष और क्लास नाइन्थ के लिए चौदह से सोलह वर्ष। अगर स्टूडेंट क्लास एट में एडमिशन ले रहा है तो सेवेंथ पास होना चाहिए और नाइन्थ में तो एट्थ पास होना चाहिए। जो भी पार्टिसिपेशन आपका रहा है स्पोर्ट्स में किसी भी लेवल पर, उसका सर्टिफिकेट्स और डॉक्यूमेंट्स आपके पास होने चाहिए। और जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया कि अगर आपने किसी लेवल पर पार्टिसिपेट नहीं किया है लेकिन अगर आप में टैलेंट है, पोटेंशियल है, तो भी आप इस स्कूल में अप्लाई कर सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट बात आती है कि किस तरह से सिलेक्शन किया जाएगा। सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिलअप करना होगा। रजिस्ट्रेशन ऑनलाइन होगा। आपको जाना होगा Delhi Sports School की ऑफिशियल वेबसाइट पर, जो कि है D S U dot A C dot in slash registration. इस वेबसाइट पर जब आप जाएंगे तो वहाँ पर आपको सबसे पहले क्या करना है, फॉर्म रजिस्ट्रेशन करना है। अब रजिस्ट्रेशन होने के बाद, जैसा कि मैंने आपको बताया कि क्लास सिक्स सेवन के लिए दो कैटेगरी होगी। ऐसे बच्चे जिन्होंने कोई सर्टिफिकेट लिया हुआ है वो कहलाएगा स्पेसिफिक स्पोर्ट एंट्री, जिसमें आएगा खेल badminton, lawn tennis, table tennis, swimming. और दूसरा होगा जेनरिक स्पोर्ट्स एंट्री, इसमें वे बच्चे अप्लाई कर सकते हैं जिन्होंने किसी खास खेल में प्रोफेशनल लेवल पर परफॉर्मेंस नहीं दिया है। क्लास एट और नाइन्थ के लिए टेन आइडेंटिफाई स्पोर्ट्स जो दिया गया है उसके लिए अप्लाई करेंगे। सबसे पहले इन बच्चों का सिलेक्शन किया जाएगा टैलेंट स्काउटिंग टीम के द्वारा। कि बच्चे चाहे किसी भी इंडिया के स्टेट्स में रह रहे हों, वो Delhi Sports School में अप्लाई कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि Delhi Sports School केवल दिल्ली के बच्चों के लिए है, ये इंडिया के किसी भी क्षेत्र के बच्चों के लिए है। पहले उनका सिलेक्शन जो भी निर्धारित स्टेट होगा वहाँ पर बच्चों को बुलाया जाएगा, कंपटीशन कराया जाएगा और उसमें वो टेस्ट पास करते हैं तो सेकेंड लेवल के लिए दिल्ली में बुलाया जाएगा, वहाँ पर उनका प्रोफेशनल ट्रायल लिया जाएगा। लास्ट में उनका मेडिकल एग्जामिनेशन होगा और उसके बाद उनका फाइनल सिलेक्शन होगा। तो अगर आप स्पोर्ट्स में इंटरेस्ट रखते हैं और उसमें अपना करियर बनाना चाहते हैं तो Delhi Sports School में आप ज़रूर अप्लाई करें, क्योंकि इसमें पढ़ने का आपका कोई भी खर्चा नहीं आएगा। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो में दी गई जानकारी आपके काम की होगी। इसी आशा के साथ मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching this video.